Guys, welcome to wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to pledge share in stock market to get extra margin. जी हाँ, तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको लोगों को बताने वाला हूं कि स्टॉक मार्केट में कैसे आप लोग गिरवी रख सकते हो अपने शेयर्स को, उसके बदले में कैसे आपको एक्स्ट्रा मार्जिन मिलता है और उससे आप कैसे एक्स्ट्रा पैसे कमा सकते हो। तो गाइस, आज के इस वीडियो में आपको Share Pledge के बारे में बताऊंगा, हेयर कट का मीनिंग बताऊंगा, इस एक्स्ट्रा मार्जिन का यूज़ कहाँ कहाँ पे आप लोग कर सकते हो वो बताऊंगा, साथ में इसके कितने चार्जेस लगते हैं, इसके क्या एक्चुअल के अंदर बेनिफिट्स है और इसकी क्या टाइमलाइन वगैरह रहती है, ये सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेगी इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो जरूर देखिए। तो गाइस, पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि Share Pledge का मतलब क्या होता है। देखिए, प्लेज मतलब सिंपली गिरवी रखना, तो यानी स्टॉक मार्केट के अंदर आप अपने जो स्टॉक्स है वो यहाँ पे गिरवी रख रहे हैं, उसके बदले में मिलता है आपको एक्स्ट्रा मार्जिन। अब ये जो एक्स्ट्रा मार्जिन होता है ये एक मनी की तरह ही वर्क करता है, लेकिन देखो इसको आप विड्रॉल नहीं कर सकते, मतलब आप अपने बैंक अकाउंट के अंदर एज ए कैश इसको विड्रॉल नहीं कर पाओगे। सो गाइस, यहाँ पे आप केवल स्टॉक्स को नहीं बल्कि अपने म्यूचुअल फंड को भी प्लेज कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपके पास में सॉर्वेज गोल्ड बॉन्ड्स होते हैं उनको भी आप प्लेज कर सकते हो, आपके पास में ई टी एफ है उनको भी आप प्लेज कर सकते हो। गाइस, बात करते हैं हेयर कट की। तो देखिए, हेयर कट को सिंपली सेफ्टी मार्जिन भी कहा जाता है। मैं एग्जाम्पल के साथ में समझाता हूँ। मान लीजिए आपके पास में एक शेयर है, उसकी जो टोटल वैल्यू है हंड्रेड रुपीज़ है और उसको आप गिरवी रखना चाहते हो। तो गाइस, मार्केट से आपको जो एक्स्ट्रा मार्जिन मिलेगा वो कभी भी सौ रुपये नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे आपका लग जाता है हेयर कट जो कि पंद्रह से बीस परसेंट होता है और ये डिपेंड करता है क्वालिटी ऑफ the stocks. तो हर स्टॉक के ऊपर अलग अलग मार्जिन लगता है जिसको सेफ्टी मार्जिन कहते हैं। यानी अगर आप सौ रुपये का शेयर यहाँ पे प्लेज करोगे तो आपको जो एक्स्ट्रा मार्जिन मिलेगा वो कुछ अस्सी से पिचासी रुपये के आसपास ही मिलेगा। जो दस से पंद्रह रुपए है वो सिंपली यहाँ पे एज ए हेयर कट आपका कट जाता है और आपको सिंपली पिचासी रुपए ही मिल पाता है। इस बात करते हैं इस मार्जिन का आप कहां कहां पे यूज कर सकते हैं। तो देखिए, इसके लिए आप इंटरडे ट्रेडिंग के अंदर अगर आपके पास में कैश नहीं है तो उसके लिए आप यूज कर सकते हो। आप फ्यूचर को जो बाय और सेलिंग करते हैं, एफ एंड ओ जो करते हैं, उसके अंदर आप इसके अंदर जो है यूज कर सकते हो। इसके अलावा आप ऑप्शन सेलिंग के अंदर भी इसको यूज कर सकते हो, लेकिन इससे ऑप्शन आप बाय नहीं कर सकते। साथ में गाइस, यहाँ पे आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए इसको यूज नहीं कर सकते। ऐसा नहीं होता इसके अंदर कि आपको जो एक्स्ट्रा मार्जिन मिल रहा है उसके अगेंस्ट में कोई भी शेयर को बाय करके आप तीन चार महीने होल्ड कर लो। अब गाइस, बात करते हैं चार्जेस की। तो देखिए, इसके जो स्टैंडर्ड चार्जेस होते हैं वो तीस रुपए होते हैं, तीस रुपए प्लस जी एस टी, और ये पर प्लेज रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे चार्ज होते हैं। मतलब जितनी आप रिक्वेस्ट डालेंगे उसके अकॉर्डिंग तीस तीस रुपए यहाँ पे चार्ज होते जाएंगे। मान लीजिए आपने दो कंपनियों के शेयर प्लेज किए तो दो बार आपसे तीस तीस रुपए चार्ज होंगे। और यहाँ पे कोई भी अमाउंट के ऊपर कोई भी कैपिंग लिमिट नहीं है। अगर मान लीजिए रिलायंस के अगर आपके पास में एक लाख रुपए के शेयर है तो उसके ऊपर भी तीस रुपए चार्ज होंगे, और आपके पास में टी सी एस के भी पचास हजार के शेयर है तो उसके ऊपर भी तीस रुपए ही चार्ज होंगे। तो गाइस, ये जो तीस रुपए चार्जेस है नॉर्मली सारे ब्रोकर यहाँ पे चार्ज करते हैं, लेकिन गाइस आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक डिस्काउंटेड ब्रोकर का यहाँ पे रिकमेंडेशन देने वाला हूँ जिसका नाम है धन ऐप।
तो गाइस आप इनके Pledge charges देख सकते हैं जो केवल साढ़े बारह रुपये सिर्फ लेता है, जबकि जो अदर ब्रोकर्स है वो ऑलमोस्ट यहाँ पे तीस रुपये प्लस जी एस टी लेते हैं। और गाइस सबसे अच्छी बात है यहाँ पे इसकी कोई भी अकाउंट ओपनिंग फीस नहीं है, कोई भी ए एम सी फीस नहीं है, कोई भी प्लेटफॉर्म फीस नहीं है, एवं इक्विटी डिलीवरी के ऊपर भी इनका कोई भी ब्रोकरेज वगैरह नहीं है। केवल इंट्राडे और एफ एंड ओ के ऊपर आपको ट्वेंटी रुपीज़ पर यहाँ पे जो है लॉट या फिर पॉइंट जीरो थ्री परसेंट जो भी लोअर होगा वो सिर्फ आपको ब्रोकरेज पे करना पड़ता है। बाकी सारी चीजें आपको यहाँ पे लाइफ टाइम जो है फ्री मिल जाती है। तो देखिएगा इसमें आपको यहाँ पे लाइव बताता हूँ कि यहाँ पे धन ऐप के अंदर आप जो अपने शेयर से वो कैसे Pledge कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे आप अपने मनी के सेक्शन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आपका जो मार्जिन अवेलेबल होगा वो यहाँ पे आपको सिंपली दिखा देगा। तो गाइस उसी के नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा get more margin by the pledging share. तो इसके ऊपर यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है। तो गाइस आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपकी जितनी भी वैल्यू ऑफ शेयर्स होंगे उसके अगेंस्ट में कितना आपको मार्जिन मिल सकता है। जैसे कि एक लाख छियासठ हजार यहाँ पे दिखा रहा है, उसके अगेंस्ट में एक लाख तैंतीस हजार के समथिंग मार्जिन मिल सकता है। साथ में कई सारे स्टॉक की आपको लिस्ट दिखा देगा, तो जो जो शेयर को आप Pledge करना चाहते हो सिंपली उसके ऊपर आपको चेकबॉक्स लगाना है। तो यहाँ पे गाइस एग्जांपल के लिए मैंने सिंपली वोडाफोन आइडिया को ले लिया है, जिसके यहाँ पे सिंपली दो शेयर्स है। सो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे सिंपली लिखा हुआ गया है, यहाँ पे एक स्टॉक है और उसके दो शेयर्स है, यानी वोडाफोन आइडिया के टू शेयर्स है। लेकिन लेकिन यहाँ पे जो हेयर कट है वो पैंतालीस परसेंट का है। तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया था जो हेयर कट होता है, जो सेफ्टी मार्जिन होता है, वो टोटली डिपेंड करता है कि यहाँ पे जो स्टॉक है उसकी क्वालिटी कितनी है। मतलब हर स्टॉक के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे हेयर कट होते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हैं जो मार्केट के अंदर करंट वैल्यू है वो उन्नीस रुपए है और मार्जिन यहाँ पे आपको दस रुपए के आसपास मिल रहा है। सो गाइस इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में ओ टी पी आएगा, O T P C D S L की तरफ से आता है, वो आप सिंपली डालते हैं तो यहाँ पे आपकी जो Pledge रिक्वेस्ट है वो यहाँ पे एक्सेप्ट हो जाती है। तो गाइस there किस बात की, यहाँ पे अभी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। अभी धन ऐप को यहाँ पे डाउनलोड कीजिए और अपना demat account absolutely free of the cost open करवाइए। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे प्लेजिंग की जो बेनिफिट क्या है। पहला बेनिफिट तो यही है कि आपका रीयूज ऑफ the capital है, मतलब आपने जो अमाउंट इन्वेस्ट किया है मार्केट के अंदर, आपने जो भी शेयर्स बाई किए हैं उसी को वापस आप घुमा फिरा के और शेयर यहाँ पे बाई कर सकते हो। मतलब आपकी जो कैपिटल है वो ऑलमोस्ट दो बार यूज हो सकती है। उसके अलावा गाइस यहाँ पे टाइम सेविंग है। कई बार क्या होता है हमें जब दिखता है कि हमें फंड ट्रांसफर करना है तो हो सकता है आपकी नेट बैंकिंग ना चल रही हो या आप नेट बैंकिंग के थ्रू ट्रांसफर नहीं कर पा रहे हो, यू पी आई के थ्रू आप ट्रांसफर नहीं कर पा रहे हो, तो उस केस में गाइस ये बिल्कुल एकदम टाइम सेविंग ऑप्शन है, आपका बिल्कुल टाइम बचाता है। अगर आप अपने शेयर को Pledge कर देते हो, आपके पास में एक्स्ट्रा मार्जिन पड़ा हुआ है, तो इजीली आप किसी भी स्टॉक्स वगैरह को यहाँ पे जो है बाई और सेल आउट कर सकते हो। साथ में गाइस यहाँ पे आपकी जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो भी ये इंक्रीज कर देता है, क्योंकि एक तो आपका जो कैपिटल ऑलरेडी जिन स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट हो रखा है उससे आपका कैपिटल एप्रिसिएशन तो हो ही रहा है, साथ में उस कैपिटल को वापस रीयूज करने पे आप जो नया यहाँ पे ट्रेड ले रहे हैं उसके ऊपर भी यहाँ पे आपको प्रॉफिट हो रहा है। तो इसका मतलब है अल्टीमेटली जो आपकी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पे इंक्रीज होती है। अब गाइस यहाँ पे मैं सेबी का एक नया रेगुलेशन बताना चाहूंगा प्लेज के ऊपर। तो आपने कार्वी का जो है एक यहाँ पे घोटाला सुना होगा। तो गाइस उसके बाद में सेबी ने यहाँ पे एक नया रूल्स और रेगुलेशन लेके आया था कि यहाँ पे सी डी एस एल से यहाँ पे आपके जो शेयर्स है वो कभी भी डेबिट नहीं होंगे, उसके ऊपर केवल प्लेज लिखा हुआ आ जाएगा। तो पहले क्या होता था, आपका जो ब्रोकर है वो आपके सी डी एस एल अकाउंट से शेयर को डेबिट मार देता था, लेकिन अब ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे आपका शेयर जो भी प्लेज भी करेंगे उसके ऊपर पूरी सिक्योरिटी यहाँ पे पूरी जो है सेबी वगैरह रखता है तो और सी डी एस एल वगैरह रखता है, तो उसके अंदर आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। उसके अलावा गाइस जब भी आपको यहाँ पे अनप्लेज करना है तो यहाँ पे आप अनप्लेज कभी भी कर सकते हैं, वहां पे आपको कोई भी दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। टाइमलाइन की बात करूं तो गाइस आप अपने शेयर तभी प्लेज कर सकते हैं जब आपके डीमैट अकाउंट के अंदर क्रेडिट हो जाए। मतलब मान लीजिए अगर आप सोमवार को शेयर बाय कर रहे हैं तो आपको T plus two day day का यहाँ पे वेट करना पड़ेगा, यानी कि आप जो है वेडनेसडे को आपके शेयर जो है आपके डीमैट अकाउंट के अंदर क्रेडिट हो जाएंगे। उसके बाद में गाइस थर्सडे को आप यहाँ पे जो है प्लेज का ऑर्डर लगा सकते हैं और आपको जो मार्जिन मिलेगा वो मिलेगा अल्टीमेटली फ्राइडे को, यानी टी प्लस वन डे के बाद। उसके अलावा गाइस जो अनप्लेज की रिक्वेस्ट है आप कभी भी मार्केट बंद होने से पहले यहाँ पे लगा सकते हैं, तो आपका वो सेम डे यहाँ पे जो है अनप्लेज भी हो जाता है, तो वहां पे कोई भी दिक्कत नहीं आती है। इसके अलावा जो एफ एंड ओ सेलिंग होती है उसके अंदर भी एक रूल है कि आपका यहाँ पे फिफ्टी परसेंट कैश होना चाहिए और फिफ्टी परसेंट मार्जिन आप यहाँ पे यूज में ले सकते हैं। साथ में गाइस कभी भी जो है अगर आपका शॉर्टफॉल हुआ मार्जिन के अंदर, मतलब अगर आपके आपने जो शेयर्स वगैरह प्लेज कर रखे हैं उसकी वैल्यू अगर डाउन जाती गई जाती गई और कभी भी आपका जो है मार्जिन यहाँ पे अगर अगर आपका शॉर्टफॉल होता है और आपने अपना जो फंड बैलेंस है वो यहाँ पे रिचार्ज वगैरह नहीं किया, वापस पैसा नहीं डाला है, तो गाइस उस केस में आपके ऊपर पेनल्टी भी लग सकती है। और ये जो पेनल्टी होती है वो point zero five percent interest लगता है आपका पर डे के हिसाब से। तो गाइस अब आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे स्टॉक मार्केट के अंदर शेयर प्लेज करने का मतलब क्या होता है और उससे आप कैसे यहाँ पे रिटर्न एक्स्ट्रा जनरेट कर सकते हैं। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys, thank you very much.